Hello students, this is Priyanka and welcome to my channel Live to Learn. So today we will discuss the solution of chapter 10 that is motion and measurement of distances. उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, Give two examples each of mode of transport used on land, water and air. आपको दो दो एग्जाम्पल देने हैं ऐसे वाहनों के जो लैंड पर भी चलते हैं, पानी पर भी चलते हैं और हवा में चलते हैं। सो, लैंड पर चलने वाले वाहन हैं ट्रेन एंड बसेस, वहीं पर पानी में चलने वाले वाहन हैं शिप और बोट, और एयर में चलने वाले हैं हेलीकॉप्टर और airplane. Next question is fill in the blanks. 1 metre is dash centimetre. तो एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। 5 किलोमीटर इज 5000 मीटर। तो एक किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं, तो 5 किलोमीटर में 5000 मीटर होंगे। The motion of a child on a swing is periodic. अगर कोई बच्चा झूले पर झूल रहा है तो उस मोशन को पीरियोडिक मोशन कहते हैं, क्योंकि स्विंग पाथ को रिपीट करता है। Next, the motion of the needle of a sewing machine is periodic. सिलाई मशीन की सुई की गति पीरियोडिक होती है। The motion of the wheel of a bicycle is circular. किसी भी साइकिल के पहिए का जो मोशन होता है वो सर्कुलर मोशन होता है। Next question is, why can a pace or a footstep not be used as a standard unit of length? तो किसी भी वस्तु की लंबाई को मापने के लिए पैरों के माप का यूज क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि पैरों का माप हर एक पर्सन का अलग-अलग होता है, इसलिए लंबाई भी अलग-अलग आ सकती है। इसलिए किसी भी वस्तु की लंबाई को मापने के लिए पैरों के माप का उपयोग नहीं किया जा सकता। Next question is, arrange the following lengths in their increasing magnitude. 1 metre, 1 centimetre, 1 kilometre और 1 मिलीमीटर। यहाँ कुछ लंबाई के माप दिए गए हैं, उनको बढ़ते हुए क्रम में लिखना है। सबसे पहले सबसे छोटा आएगा और लास्ट में सबसे बड़ा। सो मिलीमीटर सबसे छोटा होता है, देन सेंटीमीटर, फिर मीटर और फिर किलोमीटर सबसे बड़ी इकाई होती है, इसलिए ये सबसे आखिर में आती है। Next question is, the height of a person is 1.65 metre. Express it into centimetre and millimetre. अगर किसी व्यक्ति की लंबाई 1.65 मीटर है तो वो सेंटीमीटर और मिलीमीटर में क्या होगी? तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए 1.65 को 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, तो लंबाई होगी 165 सेंटीमीटर।
वहीं 1.65 मीटर को मिलीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि एक मीटर में एक हज़ार मिलीमीटर होते हैं। सो आंसर आ जाएगा 1650 millimetre. Next question is the distance between Radha's home and her school is 3250 metre. Express this distance into kilometre. तो राधा के घर से उसके स्कूल की दूरी 3250 मीटर है। इस दूरी को किलोमीटर में चेंज करना है। तो एक किलोमीटर इक्वल होता है 1000 मीटर के। तो 3250 मीटर को 1000 से डिवाइड कर देंगे, आंसर होगा 3.25 kilometre. Next is while measuring the length of a knitting needles, the reading of the scale at one end is 3 centimeter and the other end is 33.1 centimeter. What is the length of the needle? एक बुनाई वाली सुई की लंबाई रीडिंग स्केल पर 3 सेंटीमीटर से 33.1 सेंटीमीटर तक है। तो इस सुई की एक्चुअल लंबाई कितनी होगी? तो 33.1 सेंटीमीटर में से 3 सेंटीमीटर माइनस कर देंगे तो 30.1 सेंटीमीटर आएगा। मतलब एक्चुअल में सुई की लंबाई 30.1 सेंटीमीटर है। Next question is write the similarities and differences between the motion of a bicycle and a ceiling fan that has been switched on. तो आपको एक बाईसाइकिल के पहिए और छत वाले चलते हुए पंखे के बीच एक एक समानता और एक अंतर बताना है। तो दोनों के बीच समानता होगी कि दोनों सर्कुलर मोशन में मूव कर रहे हैं, लेकिन अंतर होगा क्योंकि बाईसाइकिल स्ट्रेट लाइन में मूव कर रही है तो वो रेक्टिलिनियर मोशन शो कर रही है, लेकिन फैन ऐसा कोई मोशन शो नहीं कर रहा। Next question is why would you not like to use a measuring tape made of an elastic material like rubber to measure distance? What would be some of the problem you would meet in telling someone about a distance you measured with such a tape? तो अगर आपको मापने के लिए कोई चीज़ दी जाए और उसको मापने के लिए आप एक इलास्टिक टेप का यूज़ क्यों नहीं करोगे, उसमें आपको क्या-क्या परेशानियां होंगी? आंसर इज, तो इलास्टिक टेप किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच की दूरी को सही तरह से मेज़र नहीं कर पाएगी, क्योंकि इलास्टिक टेप की लंबाई उस पर लगने वाले बल के कारण घट या बढ़ सकती है, इसलिए वो सही तरह से किसी भी लेंथ को मेज़र नहीं कर सकती। Next is give two example of periodic motion. तो आपको आवर्ती गति के दो उदाहरण देने हैं। A motion of a sewing machine needle, सिलाई मशीन की सुई की गति। B motion of a pendulum, pendulum की गति।
ओके बच्चों, तो इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर आपको समझ आ गए होंगे और ऊपर आई बटन में इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन वीडियो का भी लिंक दिया गया है, तो आप वहां से इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन वीडियो भी देखकर समझ सकते हो। So please like, share and comment on the video, subscribe the channel and press the bell icon. Thank you.